तो मानना पड़ेगा आंटी के खुल के बोलने का ये अंदाज, पूरी दुनिया के सामने, दोनों बेटे और बहू के सामने ये कह देना कि एक सास सास होती है, सास कभी भी माँ नहीं बन सकती। जितना प्यार एक सास अपनी बेटी से करती है, जितनी चिंता उसे बेटी की रहती है, वो चिंता ना तो बे, बे, बहू के लिए होती है और ना ही वो प्यार बहू से वो कर सकती है। तो यहाँ पे बहू सामने खड़ी थी, बेटा सामने खड़ा था, फिर भी आंटी ने खुल के कह दी अपनी दिल की बात, जुबान पे वो ला दी। ये चीज़ बहुत ही ज़्यादा मुझे अच्छी लगी कि चलें भाई, इस चीज़ को आंटी मानती हैं, बिल्कुल मानती हैं। और आंटी ये भी कहती हैं बेटी से ब्लड वाला रिलेशन, बेटी को पाल के बड़ा कर देना है ना, इसकी वजह से भी थोड़ा ज़्यादा लगाव होना, और जो बहू होती है वो दूसरे के घर से आती है, तो यहाँ पे बहू से के साथ कोशिश तो करती हैं आंटी जी कि बेटी की तरह बना के रखें, सोचती भी हैं, पर वो चीज़ हो नहीं पाती है ना, ये सिर्फ सोच में ही रह जाती है। और यहाँ पे बहू को देखा जाए तो बहू भी कोशिश करती है सास को माँ बनाने की, जितनी रिस्पेक्ट उसके दिल में माँ के लिए होती है अपने, उतनी ही रिस्पेक्ट वो सास को भी देने की कोशिश करती है। पर प्रॉब्लम यही है जहाँ पे ये दोनों ही चीज़ें कामयाब हो जाती हैं उस घर में बिल्कुल भी लड़ाई झगड़े नहीं होते, बिल, बिल्कुल भी कोई टेंशन वाला माहौल नहीं होता है, सारी चीज़ें सेटल होती है, क्योंकि वहाँ पे बहू बेटी बन जाती है और सास माँ बन जाती हैं, और ऐसे बहुत से घर हैं। लेकिन जिस घर में ये चीज़ें कामयाब नहीं होती, जिस घर में कभी भी बहू बेटी नहीं बन पाती और वहाँ वहाँ पे सास जो है माँ नहीं बनती, उस घर में इसी तरीके की हर वक्त कंट्रोवर्सियाँ जो कि हमें आंटी के घर से नज़र आती है। पहले बड़े बेटे बहू के साथ थी, अब छोटे बेटे और बहू के साथ है। और भाई यहाँ पे आंटी एक चीज़ और जो कि खुल के कहती हैं कि मुझे ये चीज़ नहीं पसंद कि कोई सुबह ना उठे, मुझे सुबह ना उठने वाले लोग नहीं पसंद है। वहीं पे आंटी एक तरीके से मनीषा पे एक बड़ा सा इल्ज़ाम लगा देती हैं कि इनके बड़ी बड़ी बहू की वजह से इनकी छोटी बहू बिगड़ गई। ये चीज़ मुझे काफ़ी बुरी लगी, क्योंकि आंटी जी प्रॉब्लम ही आंटी की ये है कि आंटी चीज़ों को समझना ही नहीं चाहती। भाई यहाँ पे आंटी जितनी कमियाँ ढूंढती है ना बहुओं में, उतनी अच्छाइयाँ देखती तो शायद इनके घर की सारी प्रॉब्लम दूर हो जाती। वैसे हेल्पर के तौर पे हर वक्त दो दीदी रहती हैं, उसके बावजूद भी आंटी को बहुओं से बहुत सी शिकायत है। जैसा कि आपने इनकी वीडियो में ये देखा ही होगा कि आंटी ने कितनी बार सब्जी दिखाई और उस सब्जी के तेल को दिखाया, यहाँ तक कि चम्मच से हटा हटा के आंटी ने उस तेल को दिखाया कि हाँ बहू ने खाना बनाया है और आप सब देख सकते हैं कितना तेल डाल दिया है। मतलब आंटी ये कहती हैं घर में कमी किसी चीज़ की नहीं है, फिर भी यहाँ पे तेल जो है वाकई ही नुकसान करता है। लेकिन हम सब ने देखा है कि आंटी भी जब खाना बनाती हैं तो कई बार, ना जाने कितनी बार, जबकि आंटी बहुत सालों से खाने बना मतलब खाना बना रही हैं, पूरा किचन संभाल रही हैं, उसके बावजूद इनसे तेल कई बार ज़्यादा पड़ा है सब्जी में, है ना, ज़्यादा इनसे डल गया है। वो चीज़ हम सब ने देखी है इनकी वीडियो में, जो कि आंटी की वीडियो अक्सर आती है रेसिपी वाली, तो उस रेसिपी वाली में इनकी जो सब्जियां हैं उसमें सब ने तेल देखा है। काफ़ी ज़्यादा इनको कमेंट भी जाते हैं, आंटी आपने कितने तेल, आपने कितना तेल डाल दिया है। लेकिन यही गलती जब बहू से हुई तो पूरी दुनिया में आंटी ने दिखाया, ये प्रॉब्लम है, है ना। और यहाँ पे आंटी जो कि मनीषा को बीच में लेके आती हैं और फिर एक बार उसकी बदनामी करती हैं ये कहते हुए कि मेरी छोटी बहू अच्छी थी, जब ये आई थी नहीं थी तो सुबह उठ जाती थी, पूरे घर का काम कर देती थी, लेकिन जैसे ही इसकी जेठान आई, जैसा कि मनीषा जो कि बाहर रहती हैं, जब वो घर पे आई, उनके उठने का जो नियम था वो देख करके रंजना बिगड़ गई। अच्छा, मनीषा की ये बात करती हैं, मनीषा से भी पहले इनकी बिगाड़ हो चुकी थी। मनीषा जो कि इनकी बड़ी बहू रानी है, सबसे पहली वही बहू थी जिनके साथ इनकी नहीं बनी। और क्यों नहीं बनी? क्योंकि इनको ये प्रॉब्लम थी कि वो सुबह जल्दी नहीं उठती थी। अच्छा, मनीषा इनके पूरे घर में पहली व्लॉगर थी जो कि वीडियो बनाया करती थी। आज के टाइम में मनीषा के कुछ ही दिनों बाद मिलियन में सब्सक्राइबर होने वाले हैं। इनके घर में आज जितनी तरक्की पे इनके बड़े बेटे बहू हैं वो क्यों हैं? सिर्फ मनीषा की वजह वजह से। और सिर्फ सचिन भाई ने इनके पूरे घर में जितने भी इनके व्लॉगर हैं, चाहे इनके छोटे बेटे हों, चाहे ये आंटी खुद हो, चाहे इनकी बेटी हो, इनके घर में जितने भी व्लॉगर हैं वो क्यों हैं? सिर्फ मनीषा की वजह से। बेशक मनीषा थोड़ा लेट हो जाती थी उठने में, लेकिन कभी भी आंटी ने ये नहीं सोचा और ये नहीं देखा और कभी भी यहाँ पे आके ये नहीं कही है कि मनीषा मेहनत कितना करती थी। मनीषा अपने किचन का काम निपटा करके अपनी वीडियो नाइट में शूट किया करती थी। और आपको पता है एक वीडियो बनाने में कितनी मेहनत लगती थी। मनीषा तो दो से तीन वीडियोस बनाया करती थी, जिसमें अलग-अलग ड्रेसें पहनना, मेकअप करना, है ना, फिर लाइटें वाइटें सेट करना, आपको पता है कितना कुछ होता है वीडियो में। एक बहू जब किचन से फ्री हो रही है, फिर वीडियोस का काम कर रही है, तो जाहिर सी बात है सोने में एक से दो बज जाता था मनीषा को, तो उठने में भी तो लेट होना ही है। पर यहाँ पे जिस हिसाब से मनीषा तरक्की कर रही थी उस हिसाब से आंटी को क्या आप सबको नहीं लगता है उनकी थोड़ी तारीफ भी करनी चाहिए? कभी ये बोलना चाहिए कि बड़ी बहू जिसने बहुत मेहनत किया और आज उसकी वजह से हमें पूरी मतलब सोशल मीडिया पे, पूरे सोशल मीडिया पे हमें जाना जाता है। और आज जितना भी इनके घर में सभी लोग तरक्की कर रहे हैं वो सिर्फ मनीषा की वजह से ही कर रहे हैं।
लेकिन यहाँ पे कभी वो चीज़ें आंटी को दिखी ही नहीं। सिर्फ क्या दिखा, सुबह मनीषा नहीं उठती। भाई बात रही चाय की, नाश्ते की, खाने की, तो मुझे लगता है जितनी तरक्की आज इनके बेटे बहू कर रहे हैं उतनी तरक्की में ना जाने कितने हेल्पर ये रख सकती हैं। लेकिन प्रॉब्लम है तो सिर्फ बहू से, अच्छाई नहीं देखनी है, बुराई ही देखनी है। यहाँ पे आंटी अगर बुराई छोड़ दे देखना और अच्छाई देखना स्टार्ट कर दे तो ये जो प्रॉब्लम है ना, जो आंटी से हो नहीं पा रहा है कि बेटी बहू को बेटी बना लें, तो वो प्रॉब्लम सही हो जाएगा, बेटी ऑटोमेटिक बन जाएंगी अगर छोटी मोटी गलतियाँ इग्नोर कर दी जाएं। लेकिन यहाँ पे आंटी साफ कहती हैं कि सुबह जो लोग नहीं उठते वो लोग मुझे नहीं पसंद हैं। ठीक है भाई, आंटी को नहीं पसंद। जब मनीषा यहाँ से चली जाती हैं तो इनकी छोटी बहू रानी बिगड़ जाती है, वो भी सुबह लेट उठती है। पर प्रॉब्लम क्या होती है, जो रंजना है वो भी ये चीज़ देखती हैं कि यहाँ पे जो मनीषा है वो किचन का काम करने के बाद अपनी वीडियो नाइट में शूट करती हैं, जबकि इनके जो हस्बैंड हैं जब ये नई नई आई थी तो वो आ कब काफ़ी ज़्यादा इनके ऊपर प्रेशर देते थे कि भाई तुम भी वीडियो बनाओ, तुम अपनी जेठान को देखो कितना आगे बढ़ रही हैं, कितना काम करती हैं, है ना, हार्ड वर्क करती हैं, तो तुम भी करो। तो यहाँ पे जब रंजना ने देखा कि किस तरीके से मनीषा नाइट में अपनी वीडियो शूट करती हैं, नाइट में रेडी होकर के ड्रेसें चेंज करके कितनी मेहनत करती है, तो मनी जो रंजना है उन्होंने भी ये देख करके अपना काम स्टार्ट कर दिया। पहले आपने देखा होगा कि बहुत कम इनकी वीडियोस आती थी, शॉर्ट वीडियो, जो कि अब बहुत अच्छे से नाइट में ये बनाती हैं। जब ये अपने किचन के काम से फ्री हो जाती हैं, और ये जब किचन के काम से फ्री होती हैं तो ये होती हैं बारह बजे। आपको पता ही है बारह बजे अगर कोई किचन के काम से फ्री हो रहा है, फिर वीडियो शूट कर रहा है, तो कितना टाइम उसको लगता होगा। जाहिर सी बात है दो तो बज ही जाते होंगे। फिर सोना, तो सुबह कैसे कोई मॉर्निंग में उठ जाएगा, जाहिर सी बात है थोड़ा लेट तो होना ही है। वहीं पे आंटी की एक डिमांड, नहा धो करके, खैर नहाना पूजा करना बिल्कुल बहुत अच्छा नियम है, पर आपको मालूम ही है पूजा करने के लिए आपको थोड़ा मन से टाइम देना ही होता है। जल्दबाजी का पूजा भी कोई पूजा नहीं होती है ना। यहाँ पे नहा करके पूजा करना, फिर बहू की तरह रेडी होना, जो कि आंटी को अक्सर पता पसंद है कि पूरी दुल्हन की तरह रेडी हो जाओ। यहाँ पे ये सब कुछ करने में उसको थोड़ा लेट हो जाता है, लेकिन आंटी को ये नहीं देखना होता है कि मेरी जो बहुएं हैं वो और भी किचन के अलावा भी उनके कुछ काम है जो कि वो सोशल मीडिया पे कर रही हैं। यहाँ पे सिर्फ एक बात को लेकर के आंटी पूरी तरीके से अपनी बहू की सारी अच्छाइयों पे पानी डाल देती हैं। बहू जो कि गिलास का पानी चाय लेकर के आंटी के बगल में खड़ी रहती है, पर आपने कभी भी नहीं देखा होगा कि आंटी ये कह दें कि अरे खड़ी क्यों हो, तो मेरे बगल में बैठ जाओ। नहीं, भीगी बिल्ली की तरह बहुएं खड़ी रहती हैं। तो देखें, जब तक मान सम्मान इज्जत बहू को नहीं देंगी तो जाहिर सी बात है बहू के दिल में जगह कैसे बनाएंगी। आपकी बहू सबने देखी है, पूरी सोशल मीडिया पे इनकी पूरी लाइफ एक तरीके से रखी हुई है, पूरी जर्नी दिखती है, जहाँ पे दोनों बिल्कुल सीधी सादी हैं, ज़्यादा फालतू बातें या जवान नहीं खोलती हैं। तो फिर इतनी अच्छी बहू पा करके छोटी मोटी गलती इग्नोर कर देना क्या बुराई है। पर कहते हैं ना, जब तक शेरनी नहीं बना देंगी तब तक नहीं मानेंगी। कहते हैं कोई कब तक बर्दाश्त करेगा, और जब बर्दाश्त की सीमा ख़त्म हो जाती है तो इंसान यहाँ दिल से नहीं दिमाग से सोचता है। खैर जी, नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलती हूँ। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब कमेंट जरूर करें।